Hello friends, welcome to my official YouTube channel study material A to Z. Guys, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे आपके दो सेंटर की बड़ी अपडेट आपके लिए। दोस्तों, एक Online रिजल्ट और एक आपका ऑफलाइन Result List, दोनों डिक्लेयर की गई हैं। और दोस्तों आपको पूरी वीडियो के अंदर जानकारी मिलने वाली है। सबसे पहले चैनल पे आपको दोस्तों अपडेट किया जाता है, तो चैनल सब्सक्राइब करके रखिएगा, क्योंकि दोस्तों आपका सवाल भी रहता है कि सर हमें कैसे अपडेट मिलता है, तो सबसे पहले आपको रिजल्ट लिस्ट चैनल पे ही देखने को मिलती है। तो गाइज यहाँ पे आप दोस्तों देखिएगा, चलिए मैं आपको रिजल्ट लिस्ट को ओपन कर लेता हूँ। गाइज ये जो आपकी रिजल्ट लिस्ट थी, जो कि यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये आपकी एयरफोर्स ग्रुप सी यहाँ पे दोस्तों 19 नवंबर और 20 नवंबर को जिनका एग्जाम हुआ था, और ये आपकी FRO की रिजल्ट लिस्ट है दोस्तों, जो कि कैंडिडेट सेलेक्टेड कैंडिडेट, यहाँ पे अपना रोल नंबर मेंशन किया गया है, नाम मेंशन किया गया है, पिता का नाम मेंशन किया गया है। और गाइज ये आपकी आ गई है फाइनल रिजल्ट लिस्ट। दोस्तों आपको रिजल्ट लिस्ट डाउनलोड करना है तो आपको मैं टेलीग्राम पे फॉरवर्ड करता हूं, क्योंकि टेलीग्राम आपके लिए सबसे बेस्ट है। कोई भी नोटिफिकेशन, कोई भी ऑफलाइन फॉर्म आप जो वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये गाइज आपकी यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं, ये HKS के कैंडिडेट हैं जो कि यहाँ पे सेलेक्ट किए गए हैं आपके FRO। और दोस्तों इसके अंदर यहाँ पे जो है आपके MTS के कैंडिडेट हैं जो कि लिस्ट के अंदर आ चुके हैं कैंडिडेट्स के नाम। तो बहुत बहुत कॉन्ग्रेचुलेसन। और जिनका भी सिलेक्शन हुआ है दोस्तों, आप मुझे जो कि क्या करेंगे, व्हाट्सअप करेंगे, व्हाट्सअप मैसेज कर दीजिएगा, क्योंकि आपको पता है कि जो भी कैंडिडेट सेलेक्टेड हैं उनके सभी के नंबर मैंने हर एक सेंटर कैंडिडेट को आपके नंबर सेव कर लिए हैं और आपकी हेल्प भी की होगी। तो जितने भी कैंडिडेट हैं और आपके जितने भी डाउट बनते हैं उनको मैं यहाँ पे टेलीग्राम पे भी फॉरवर्ड कर रहा हूँ। और मुझे लगता है कि आपका जो है दोस्तों आपका एयरफोर्स स्टेशन है, जिसमें आपको यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं कि आपका FA जो है AFRO का ये रिज़ल्ट मैंने आपसे मांगा था, अपडेट मैंने पहले भी किया था कि लिस्ट आपकी लग चुकी है, कैंडिडेट ने ही इसकी जानकारी दी थी। तो दिल से thank you सभी का, जो कि आप दोस्तों मुझे ये कैंडिडेट व्हाट्सएप पे ही सेंड की थी। एक बार आपको दिखा देता हूँ। सो गाइज यहाँ पे आप देख सकते हैं ये रिज़ल्ट लिस्ट है, मेरा नहीं हुआ, कोई बात नहीं, जिनका भी नहीं हुआ, लेकिन दोस्तों आप अपनी मेहनत करते रहिएगा। और यही कैंडिडेट हैं दोस्तों जो कि इनका यहाँ पे रिजल्ट लिस्ट सेंड की है, तो दिल से thank you दोस्तों। एक जो कि यहाँ पे जो है 13 BRD air force station का रिजल्ट है। अब ये जो रिज़ल्ट है आपका जो कि पहली का रिज़ल्ट है या फिर मुझे नहीं पता, लेकिन ये एग्जामिनेशन कंडक्ट हुआ था उसका रिज़ल्ट है। और यहाँ पे स्किल डेट लिखी नहीं गई है कि आपका स्किल कब कंडक्ट करवाया जाएगा।
और ये आपकी शायद एग्जामिनेशन डेट है दोस्तों, आप देख सकते हैं सितंबर, या फिर ये पहले की लिस्ट भी हो सकती है, मैं नहीं कहूँगा, लेकिन आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि ये लिस्ट आपकी पहले की है अब की है। बट कुछ कैंडिडेट हैं जो कि मन में रह जाता है कि सर देखिए मैं जितने भी रिजल्ट लिस्ट होती है टेलीग्राम पे फॉरवर्ड करता हूँ, मेरे पास जितनी भी होती है, लेकिन यहाँ पे ये जो रिजल्ट लिस्ट है मैंने कभी टेलीग्राम पे सेंड नहीं की थी और ये एक ऑनलाइन रिजल्ट दोस्तों जारी की गई थी। तो कुछ कैंडिडेट हो सकते हैं कि पहले भी ये रिजल्ट लिस्ट हो सकती है, अगर नाम नहीं देखा है, अगर ये अब की लिस्ट है तो आप देख लीजिएगा। तो दोस्तों ये आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये शायद एग्जामिनेशन कंडक्ट हुआ है आपका, और ये आपकी एक बड़ी सी लिस्ट है, लेकिन मैं टेलीग्राम पे इसको भी डाल देता हूँ। चलिए, तो इससे जो हो आपको दोस्तों कोई दिक्कत वाला सीन नहीं होगा। तो गाइज ये मैंने डाल दी है रिजल्ट लिस्ट और ये टेलीग्राम है, आप दोस्तों देख सकते हैं, और यहाँ पे सभी कैंडिडेट आकर जुड़ जाइएगा। अब गाइज आपका सिर्फ एक सेंटर ही बचा है जिनके आपके रिजल्ट लिस्ट बाकी हैं, वो है दोस्तों आपका Amla air force station, 3 BRD Chandigarh air force station, जिनके फाइनल रिजल्ट अभी बाकी हैं। देखिए जालंधर का था वो आ चुका है दोस्तों आपका फाइनल रिजल्ट लिस्ट, तो ये आपके लगातार आ रहे हैं। अमला का भी रिजल्ट लिस्ट आएगा, 3 BRD Chandigarh का भी रिजल्ट लिस्ट आएगा, बट आएगा ज़रूर, ये चीज़ आप दोस्तों नोट करके रखिएगा। और आपके गाजियाबाद का दोस्तों अभी कोई स्किल लेटर भी नहीं डिक्लेयर किया गया है, बट पूरी पैनी नज़र हमने रख रखी है गाजियाबाद को लेकर। कोई भी अपडेट होगा सबसे पहले अपडेट चैनल पे ही करेंगे, तो चैनल सब्सक्राइब करके रख लीजिएगा। और आपके आगे भी बहुत सारे दोस्तों अब जो 05 है उनका भी एग्ज़ाम कंडक्ट होना स्टार्ट हो जाएगा, तो सभी के आगे जितने भी आपके रिजल्ट लिस्ट डिक्लेयर किए जाएंगे सारी चीज़ें आपको मिलेंगी। और आपके दोस्तों जो कि कल आपका जो है एक नया जो आपको 107 पोस्ट है उसका भी शायद आपका जो है एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर में आएगा, तो उसकी भर्ती के बारे में भी आपको पूरी जानकारी देनी है, ऑफलाइन फॉर्म किस प्रकार भरना है वो भी हम बताएंगे। तो गाइज बस एक छोटी सी अपडेट थी और उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करो, शेयर करो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद।